दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बारहवी के बाद करियर विकल्प, करियर का चुनाओ, आशकल देश-विदेश में मौजूद करियर आप्शन्स की दोस्तो विद्धा लाइव आपको सुख्षा में सही विकल्प की जानकारी और करेय गाइडेंस देने के लिए लगातार, मेडिकल, इंजीनेरिंग, मीडिय सहीत कई अन्य विश्यों पर वीडियो बना रहा है हमारा मक्सद आपके भविश्य के लिए सही विकल्प की जानकारी देना और आपका सही मार्द दर्शन करना है अगर आपने हमारी पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और वीडियो लिंक के माध्यम से आप हमारी पुरानी वीडियो देख सकते हैं हम बाची शुरू करें उससे पहले आप अपने विद्धा लाइफ को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करने पर हां नोटिफिकेशन बटन को दबाना ना भूले ताकि जब भी कोई निया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंद सूचना मिल जाए क्योंकि विद्धा लाइफ सिक्षा और करियर से सम्मंदित सही मार्द दर्शन प्रदान करने के लिए प्रतिवद्ध है जिन छात्रों और अभिभावकों को सही करियर का चुनाओ करने में परिशानी हो वो विद्धा लाइफ की मदद लिए विद्धा लाइव छात्रों के हितों, योग्यता और कौशल का आंकलन करने में सहायक है विद्धा लाइव आपकी शम्ता के अनुसाद आपको सही कोर्स, कॉलेज और करियर चुनने में पूरी मदद करता है क्योंकि जानकारी के अभाव में आपके साथ धोका भी हो सकता है दोस्तों अब मैं यहां आपको कुछ सुझाओ देरे जा रहा हूँ जिने आप बारावी के बाद अपने करियर के तौर पर चुन सकते हैं सबसे पहले प्रोफेशनल कोर्सिस आज प्रोफेशनल कोर्सिस का अपना ही जलवा है चातर चाहे तो बारावी के बाद इन कोर्सिस का चुनाओ कर सकते हैं आप चाहे तो IT, Media, Real Estate, Management, Hotel, Catering, Promotion, Sales, Travel and Tourism, Fashion Designing, Event Management, Public Relations जैसे कई प्रोफेशनल कोर्सिस हैं जो खूब डिमांड में हैं यह ऐसे शेत्र हैं जिनमें नौकरी का काफी स्कोप है दूसरा, Defense Services अगर आप देश के लिए कुछ करना चाहते हैं तो इसके लिए NDA, CDS किया जा सकता है कई स्कूल, कोचिंग सेंटर, NDA, CDS के परिक्षा की तयारी एक 11 वी कक्षा से ही कराने लग जाते हैं पर चातर, 12 वी कक्षा में भी इस एक्जाइम के तयारी कर सकते हैं वही बात करते हैं Engineering, Medical या Science फिल्ड की अगर छातर इंजीनियरिंग, Medical या Science फिल्ड में करियर बनाना चाहते हैं तो वह बारवी के बाद किसी प्रतिश्ठत संस्थान से B.Sc. पास या B.Sc. ओनर्स कर सकते हैं आज कल Biotechnology, Genetics, Electronics जैसे विश्यों में भी Graduation करने का विकल्प है आज बारवी के बाद Engineering या Medical course भी कर सकते हैं लेकिन इसके लिए Interest इक्जाम को पास करना जरूरी है अब बात करते हैं Commerce और Computer Science की आज Commerce के फिल्ड में भी काफी विकल्प है जिसे छातर अपनी पसंद से चुन सकते हैं इस स्ट्रीम के छातर भविश्य में MBA, CS, CA, Financial Analyst जैसे शेत्रों में सुनारा करियर बना सकते हैं Computer Science course की डिमांड भी काफी बढ़ गई है अब आते हैं Arts पर आज कल Arts का भी बोल बाला है भले ही कई छातर और पेरिंट्स Arts को अन्नी स्ट्रीम के मुकाबले कमतर आखते हों लेकिन सच तो यही है कि Arts के शित्रे में भी असीम संभाव नाए हैं Arts स्ट्रीम के छातर बारवी के बाद Civil Services की तयारी कर सकते हैं आप Economics, Psychology, History, Philosophy आदि में Graduation कर सकते हैं Arts से Graduation करने के बाद आप Civil Services में जा सकते हैं इसके अलावा MBA, Journalist, Market Analyst, Teaching, Anthropology, Human Resources, MSW आदि में भी आपके सामने कई विकल्प मौझूद होते हैं दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में विद्दा लाइव आपके लिए Engineering सेक्टर, Medical सेक्टर, Management सेक्टर, Legal सेक्टर के अलावा भी कई विश्यों पर बात करेगा हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा विद्दा लाइव आपसे लाइक बटन को दबाने और कमेंट सेक्टर में अपनी प्रतिक्रिया देने का अनुरोध करता है वीडियो को अपने दोस्तों और परिवाल के सद्द से कोई साथ भी शेयर करें और साथी साथ विद्दा लाइव को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ दोस्तों अगर आपके मन में किसी प्रकार का प्रश्न आ रहा है अथवा किसी विशे संबंधित कोई अन्य जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो कमिंग बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं या विद्द्यालाइव की ओफिशल इमेल आईडी info at vidyalाइव.com पर लिख सकते हैं विद्द्यालाइव आपके द्वारा की गई प्रतिक्रिया और सुझावों का इंतजार कर रहा है धन्यवादा